नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है Samsung Galaxy M31। दोस्तों आपको पता ही होगा कि कई सारे फ़ोन में आजकल फिंगरप्रिंट शटर आपको मिल जाता है। मतलब आप जब सेल्फी क्लिक करते हो या कोई फ़ोटो क्लिक करते हो तो आपको फिंगरप्रिंट पे टैप करना होता है तो आपकी फ़ोटो क्लिक हो जाती है। लेकिन आपको पता ही होगा कि Samsung Galaxy M31 या फिर सभी Samsung Galaxy M series के फ़ोन में आपको फीचर नहीं मिलता। लेकिन अगर आपको ये फीचर चाहिए तो आपको क्या करना है मैं बताऊंगा आपको इस वीडियो में। लेकिन सबसे पहले दोस्तों मैं आपको ये बताऊंगा कि सैमसंग ने ये फीचर उनके फ़ोन में क्यों नहीं दिया है, Fingerprint Shutter को उन्होंने अपने फ़ोन में क्यों नहीं दिया है ताकि हम फिंगरप्रिंट से अपने फ़ोटोज़ को क्लिक कर सके। इन्होंने ये ऐसा इसलिए किया है क्योंकि जब आप कैमरा ओपन करते हो तो आप सेटिंग्स में अगर जाओगे तो आपको वहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है शूटिंग मेथड्स में मिलता है यहाँ पे शो पाम। शो पाम मतलब आप जैसे आपकी हथेली दिखाते हो, आप आपकी हथेली आप दिखाते हो अपने कैमरे के पास तो आपकी फ़ोटो क्लिक हो जाती है। तो ये फिंगरप्रिंट शटर से भी काफ़ी आसान है। आप जब सेल्फी क्लिक करते हो तो आपको अपनी हथेली दिखानी है, ऐसे पाम दिखाना है कैमरे के सामने, तो फिर आप पोजीशन लेके अच्छे से अपनी फ़ोटो क्लिक कर सकते हो जेस्चर का यूज़ करके, पाम का यूज़ करके। इसलिए इन्होंने ये फिंगरप्रिंट शटर का ऑप्शन इन्होंने यहाँ पे नहीं दिया है। लेकिन फिर भी बहुत सारे लोग होंगे जिनको फिंगरप्रिंट शटर का यूज़ करना है तो कैसे करेंगे, तो आपको इसके लिए एक ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। वो ऐप होगा Fingerprint Camera Shutter. आपको ये ऐप डाउनलोड करना है गूगल प्ले स्टोर से। इसकी जो लिंक है मैंने दे दी है डिस्क्रिप्शन में, आप देख सकते हो, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। फिर डाउनलोड करने के बाद आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आपको अपना कैमरा ओपन करना है और इस शटर की जो पोजीशन है ना, इसको आप देख लीजिए। आपको याद रखनी है कि शटर की पोजीशन यहाँ पे स्क्रीन के इतने ऊपर ये शटर की पोजीशन है, जगह है यहाँ पे, ये जगह आपको याद रखनी है शटर की। इसके बाद फिर आप जाइए उस ऐप को ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद आपको टर्न ऑन करना है। इसके बाद एक्सेसिबिलिटी टर्न ऑन करनी है। उसके लिए आपको जाना है इंस्टॉल सर्विसेज में। इसमें आपको Fingerprint Camera Shutter इसे ऑफ है, इसे ऑन कर देना है और अलाउ करना है। इसके बाद फिर नेक्स्ट करना है और ये जो कैमरा है आपका कैमरा ओपन करना है और फिर इसे जो है जो शटर की लोकेशन थी वहाँ पे उसको ड्रैग कर देना है। इसको यहाँ से ड्रैग करके शटर की जो पोजीशन यहाँ पे थी तो यहाँ पे आपको प्लेस करके ओके कर देना है। अब मैंने पोजीशन कर दी है। अभी जब भी मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो मेरी फ़ोटो क्लिक होगी, आप देख सकते हो। मैं क्लिक कर रहा हूँ फिंगरप्रिंट पे, फ़ोटो क्लिक हो रही है। तो इस तरह आप सेल्फी भी क्लिक कर सकते हो और फ़ोटो भी क्लिक कर सकते हो। तो आप देख सकते हो मैं फिंगरप्रिंट शटर पे क्लिक कर रहा हूँ और मेरी फ़ोटो क्लिक हो रही है। मैं पीछे में यहाँ पे फिंगरप्रिंट शटर को क्लिक कर रहा हूँ और मेरी जो सेल्फी है वो क्लिक हो जा रही है। तो ये काफ़ी आसान हो जाता है ऐसा करने से। तो आपको भी अगर ये फीचर का यूज़ करना है तो आपको इस ऐप को डाउनलोड करना पड़ेगा ताकि आप इस फीचर को यूज़ कर सको। अगर आपका कोई सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।